Welcome to AYODHYA VLOG। दोस्तों, ये है लजीज आलू टिक्की जिसे मैंने घर पे बनाई है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी बन गई है, बिल्कुल बाज़ार की तरह। और इसे मैंने बनाया है घर में, जो है छोले बच गए थे तो बस उसी से मैंने सोचा क्यों ना एक झटपट से ही आलू टिक्की बना ली जाए। तो आप भी इसे बनाइएगा। देखिए बनाना बहुत ही आसान है। एक प्लेट लिया मैंने, इसे बाज़ार का लुक देने के लिए मैंने प्लास्टिक का ही प्लेट लिया और मैंने कुछ आलू उबाल रखे थे तो उसकी टिक्की बना ली है और इसे फैला दिया है। और फिर बचे हुए जो मेरे मसालेदार जो छोले थे उसको मैंने लिया है और इसमें डाल दिया है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये बहुत टेस्टी छोले बने थे तो मैंने छोले ले लिए हैं और ये बहुत गर्म थे। इसके बाद मैंने इसमें कटे हुए प्याज डाल दिए हैं बारीक और फिर इसमें मैंने थोड़ा सा धनिया और जीरा का भुना हुआ पाउडर था वो मैंने छिड़क दिया है। और फिर इस पे हरी चटनी थी जो मैंने हरी चटनी डाल दी। फिर थोड़े से इसमें मैंने स्वाद के लिए काला नमक डाल दिया था। और फिर उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी मीठी दही डाल दी जिससे स्वाद और बन जाएगा। फिर उसके बाद मैंने इसमें हरा धनिया डाला और इससे पहले मैंने इसमें एक मीठी चटनी थी, सौंठ वाली मीठी चटनी, वो मैंने डाला। उसके बाद मैंने इस पर कुछ कटे हुए मूली के लच्छे डाल दिए, बिल्कुल इसे सजाने के लिए, बिल्कुल अच्छा लुक देने के लिए। फिर मैंने इसमें हरी धनिया कटी हुई डाली और ये देखिए हरा और सफ़ेद का एक लुक बन गया था, बिल्कुल बाज़ार जैसा। लेकिन फिर मैंने इसमें एक टॉपिंग के लिए या इसे सजाने के लिए एक लाल चटनी, लाल हरा सफ़ेद, देखिए बहुत ही देखने में भी जितना खूबसूरत है उतना खाने में भी बहुत ही अच्छा है।
तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।